हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज yogini ekadashi है, बहुत सुंदर पर्व है और आज के दिन हम क्या-क्या कर सकते हैं, सारा चिंतन इस सब्जेक्ट में आपको सुनने को मिलने वाला है। आइए पहले आज का हम पंचांग देख लेते हैं। 5 जुलाई सन 2021 दिन सोमवार, आषाढ़ मास, कृष्ण पक्ष, संवत 2078, तिथि yogini ekadashi, नक्षत्र भरणी, राहु काल साढ़े सात से नौ, दिशा शूल पूर्व दिशा। एकादशियों का माध्यम में हमारे देश में, हमारे जीवन में, हमारे धर्म में बहुत विशेष प्रकार से उसकी मान्यता है। ekadashi का व्रत रखने वाला साधक परम मोक्ष की प्राप्ति करता है। और ये जो yogini ekadashi होती है, ये विशेष प्रकार के पापों का दमन करती है, शमन करती है। ये जीवन है, हमें किसी न किसी रूप में हमसे पाप हो ही जाते हैं। शास्त्रों में यहाँ तक उल्लेख है, यदि हम किसी के साथ गपशप करते हैं, कितनी बारीक बात बता रहे हैं जिस पर शायद आज ही किसी का ध्यान जाता हो। गपशप करना मतलब गप्पे मारना, झूठ बोलना। आपस में कई बार हम बहुत बहुत देर बातें करते हैं और कई बार एक दूसरे को हम आ, बस मन चाही मनगढ़ंत कहानियाँ हम गपशप में लगे रहते हैं, इससे भी दोष लगता है। देखिए हमारे ऋषियों का चिंतन कि किसी भी प्रकार की बुराई हम ना करें, हम सुरक्षित रहें, हम हर हर चीज़ से बचे रहें। तो उसके लिए उपाय क्या है, और उससे पहले बताया है कि ऐसा ना करें, गपशप लगाने से भी दोष लगता है। ये जो ekadashi है ये नाना भांति के पापों से हमें मुक्त कराती है। लेकिन सारांश ये नहीं कि हम बाकी के दिन खूब गपशप करें, खूब उल्टी सीधी बातें करें, खूब किसी के मन को दुखावें और ekadashi का व्रत रख के हम सोच लें कि हिसाब बराबर। ये नहीं हो सकता। अगर भूलवश हमसे कभी कुछ ऐसा हुआ है, किसी के मन को हमने दुखाया है या हमने किसी को कोई झूठी बात कही है कि जिसके आधार पर हमने अपना कोई हित किया है या हमने किसी का नुकसान किया है, ऐसी स्थिति में हमें पाप लगता है।
हमने बिना मांगे किसी की वस्तु को चुराया है, उठाया है। शास्त्रों ने कहा है, बिन मांगे कभी किसी का कुछ लेना नहीं चाहिए। और यहाँ तक कहा है कि किसी की पुस्तक, किसी की डायरी, किसी का पत्र, किसी का बटुआ, थैला हमें बिना इजाज़त के नहीं खोलना चाहिए, है ना। अब चोर की बात छोड़ दीजिएगा, वो तो तिजोरी, डिब्बे, बक्से सब तोड़ लेता है, तभी तो उसका नाम चोर है, है ना। तभी उसको हे दृष्टि से सामाजिक में, समाज में देखा जाता है और उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। अक्सर पुलिस के डंडे वो खाता रहता पशु की तरह। तो हमसे जाने अनजाने में किसी भी प्रकार का कोई अपराध होता है और हम बहुत विनीत भाव से, बहुत शुद्ध भाव से हम ekadashi का व्रत रखते हैं, उसके महात्म्य की कथा को सुनते हैं या सुनाते हैं, हमें पुण्य की प्राप्ति होती है। बहुत लोग कहते हैं कि रोज़ रोज़ आपके तीज त्यौहार आ जाते हैं, कितने सारे भगवान हैं आपके, कितनी सारी रीति रिवाज हैं आपके, क्यों नहीं है? व्यक्ति गलतियों का पुतला है। नस नाड़ियों से लेकर के, मनोमस्तिष्क के विचारों से लेकर के, मन की कोल कलोल कल्पनाओं से लेकर के हमने जाने कितनी गलतियां दिन में करते हैं। इतना जल्दी से उनका शुद्धिकरण नहीं हो सकता। ये मन है, किसी का कहीं टिकता है तो किसी का कहीं भी नहीं टिकता। इसलिए ऋषियों ने इस दौड़ते हुए मन को बांधने का प्रयास किया है। तरह तरह के रीतियों में, तरह तरह के रिवाजों में, तरह तरह के व्रत में, तरह तरह के भगवान की दिव्य उपासनाओं में किसी भी तरीके से मानव का मन स्थिर हो सके और वो अपना कायाकल्प कर सके। किसी भी चीज़ को बिना आधार के कह देना ये कहीं की भी गुणवत्ता नहीं है। कोई क्या करता है, कोई क्या कहता है, उसको छोड़िए। जो व्यक्ति ना अपने धर्म की बात मानता हो, ना अपने ऋषियों की बात मानता हो, ना अपने संतों की बात को मानता हो, ना अपने माता पिता की बात को मानता हो, और कोई भी एक अज्ञात व्यक्ति उसको आकर के कुछ भी समझा दे, वो उसको मान रहा है, तो वो महामूर्ख है। आपने सभी बातों की अवहेलना कर दी, किसी बात को आप मानने को तैयार नहीं, और वो अजनबी जिसका कोई इतिहास नहीं वो आपको कुछ समझा रहा है। सोचने की बात। आज हम ऐसी ऐसी तरफ पूजाओं की तरफ दौड़ रहे हैं जिनका कोई धर्म से लेना देना नहीं है, जिनका कोई धर्म से मतलब नहीं है। हमारे 108 उपनिषद हैं, हमारे वेद हैं, पुराण हैं, मीमांसाएं हैं, तांत्रिक ग्रंथ हैं, मांत्रिक ग्रंथ हैं, पुराणोक्त मंत्र हैं, शास्त्रोक्त मंत्र हैं, हमारे छह शास्त्र हैं। कितना ज्ञान हमारे ऋषियों ने हमें दे दिया, लेकिन इतना सब कुछ भी होने के बावजूद भी कई बार हम धर्म परिवर्तन कर लेते हैं।
आपने गीता को नहीं समझा, आपने रामायण को नहीं समझा, आपने वेदों को नहीं समझा, इतना कुछ होने पर भी यदि आपको ज्ञान नहीं आया तो आप कितने ही धर्म परिवर्तन कर लीजिए, आपको ज्ञान नहीं आ सकता। मेरी बात कटु जरूर है, लेकिन मैं आपसे निवेदन करता हूँ, मेरी बात को समझा करें पहले, है ना। जिसने अपनी माँ को माँ नहीं कहा, जिसने अपने पिता को पिता नहीं कहा, जिसने अपने घर को घर नहीं समझा, जिसने अपने देश को देश नहीं समझा, जिसने अपने धर्म को धर्म नहीं समझा, वो क्या समझेगा? उसे हम क्या समझा सकते हैं, है ना। तो बस कहने का भाव यही है, आज ऐसी स्थिति है कि हम अपने बच्चों को बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास करें। पैदा होते ही बच्चे के हाथ में हम नाना भांति के खिलौने देते हैं, हम नाना भांति का उसका मनोरंजन करते हैं, कंप्यूटर गेम पर बच्चे को लगा देते हैं, नाना भांति की और उसके मनोरंजन की सुख सुविधाओं को हम ढूंढने का प्रयास करते हैं। बड़ा होता है, माथे पर हाथ रखते हैं, अंग्रेज़ी पाश्चात्य स्कूलों में हम उसको पढ़ाते हैं, अंग्रेजियत उसके ऊपर हावी हो जाती है। कभी हमने शायद ही लगता है कि रामायण का कोई श्लोक अपने बच्चे को याद कराया हो। तो बच्चा बड़ा होकर तो यही कहेगा ना कि ये सब फोड़पंती है, ये सब अंधविश्वास है। क्यों? हमने बचपन से उसको कोई धर्म की बात का विश्वास दिलाया ही नहीं, है ना। हम पिकनिक पर बच्चे की फीस ज़रूर भर सकते हैं स्कूल में, लेकिन किसी तीर्थाटन, किसी धर्म स्थान पर हम बच्चे को ले जाने का प्रयास नहीं करते। पहले ही कह देते हैं बच्चे हैं, इनका मन नहीं लगेगा। तो पहली भूमिका हम ही खराब कर देते हैं अपने बच्चों की। कहने का भाव, ekadashi जैसा महात्म्य में वो क्या समझेंगे, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। आज वो समय है, यदि थोड़ा भी दिल धड़कता है आपका धर्म के प्रति, अपने बुजुर्गों के प्रति, अपने देश के प्रति, अपने संतों के प्रति, अपने ग्रंथों के प्रति, तो अभी भी समय है, अभी भी हमें अपने बच्चों को, अपने समाज को, अपने आस को, अपने पड़ोस को, अपने संबंधियों को चेताना होगा, उन्हें धर्म के मर्म को समझाना ही होगा। बस ज़्यादा मैं आपसे कह नहीं सकता, बस आप ध्यान रखें, क्योंकि आप कुछ अच्छा कार्य नहीं करेंगे तो कौन करेगा? आप जिम्मेदारी नहीं लेंगे तो कौन लेगा? संतों की कृपा देखिए कि अगर आज ये ग्रंथ ना होते तो शायद हम भी कुछ ना जान पाते। गीता प्रेस का उपकार देखिए कि साहब कितनी मोटी मोटी पुस्तकें मात्र सौ रुपया, मात्र डेढ़ सौ रुपया, ये उपकार नहीं तो क्या है। और एक बच्चे की, इंग्लिश मीडियम के बच्चे की एक छोटी सी दस पन्नों की पुस्तक देखिए, साढ़े तीन सौ रुपये की, कलेजा बाहर आता है। जब उसके स्कूल का बैग खरीदा जाता है तो छः सात दस हज़ार की पुस्तकें आ जाती हैं। सोचिएगा आप, तो ये लूट नहीं है तो क्या है? लेकिन हम बोल नहीं सकते, हम कुछ भी नहीं बोल सकते। क्या बोल सकते हैं हम? कुछ भी नहीं बोल सकते। तो कहने का भाव, आप यदि आगे नहीं बढ़ेंगे तो कोई आगे नहीं बढ़ सकता। यदि आप अपने बच्चे को नहीं समझाएंगे तो कोई भी आपके बच्चे को नहीं समझाएगा। बल्कि एक दिन वो आएगा कि आपका बच्चा इतना पढ़ा लिख जाएगा कि वो आपको ही आंखें दिखा करके समझाने लगेगा। तब आप कमरे में बैठ के रोना, सोफे के सामने बैठ के रोना, शर्मा जी की वीडियो देखते हुए रोना, संतों की वाणी को सुन करके रोना। इसलिए उस रोने से पहले हंसना सीख लें और बच्चों को कुछ अच्छे से समझाना सीख लें। आइए दर्शकों, समय हो चला है जगजननी विंध्यवासिनी माँ भगवती से जुड़ने का।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमास्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का अनुग्रह हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए आंखें खोलें, सामान्य हो जाए। सभी संसार में सुखी रहें और सभी को अच्छे प्रकार की भगवती मनोवांछित कृपा सभी के ऊपर करती रहें, ऐसा हम अपने हर अंक में भगवती से प्रार्थना करते हैं। और आज जैसे कि ekadashi है, इसमें पक्षियों को दाना डालना, पशुओं को चारा देना, सहायता करना, ठंडे जल की छबीलें, मीठे जल की छबील लगाना, ये जितने भी उपकार भरे कार्य हैं आज के दिन किए जाएं तो बहुत अच्छा रहता है। भगवान विष्णु को हल्दी या केसर का तिलक लगाना, लक्ष्मी नारायण की सेवा करना, भगवान विष्णु की पूजा करना, हरि हरि का संकीर्तन आज रात्रि पर्यंत करना, या जितना भी आपसे बन सके दिन में जब भी, बहुत शुभ और शुद्ध रहता है। आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हों, इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम करते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
ऑर्डर्स मेरे पास लगभग ना के बराबर थे। मेरी फैक्ट्री लग रहा था कि शायद मुझे बंद करनी पड़ेगी, कोई दूसरा बिजनेस करना पड़ेगा। मैंने नाम बहुत कमा लिया, लेकिन पैसा मेरे पास बिल्कुल नहीं। टीवी में एक छोटा सा मंत्र, अभी तंत्र मंत्र की बात हो रही थी, तांत्रिक मंत्र रहा होगा, मैं इतना अनुभवी नहीं हूँ, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ। मैंने उस मंत्र को पढ़ा, रविवार के दिन उन्होंने पढ़ने के लिए बताया था। मैंने मंत्र पढ़ा, भंवर वीर भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा। मैंने उन दानों को बिखेरा और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दोपहर के समय में ही मेरे पास फ़ोन आने लगे, ऑर्डर्स ऑर्डर्स। आज की तारीख में मैं इतना परेशान हूँ, इतने ऑर्डर्स हैं मेरे पास, लेकिन आज भी मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं उन ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता। अभी भी मुझे आपकी ही शरण चाहिए। ऑर्डर्स मेरे पास बहुत हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।